हम अगर लड़की रहते हैं और हम से किसी का विया होता और वो दहज लेके जाता ना तो हम तो उसको पहले दिन से उसको असर देखा दिखा दिते हम कहें सुन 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 ते जादे मत कूद हमको पूरा पढ़ा लिके लड़कियों को कितना कानून है एक बार फोन करेंगे पुलिस आईगी तोरे पास अब पहली बात यह मेरा ससुराल उसराल कुछ नहीं है यह मेरा होस्टल है जिसका एक ही बार हमने फीस पेड कर दिया होस्टल में महीने महीने फीस होता ना 5,000-6,000 तो यह मेरा होस्टल है एक ही बार हमने पेमेंट किया है जिसका नाम है दहेज डाउन पेमेंट किया है, भार में गया सुष्टल, असास सुष्टल, तुम लोग होस्टल के वाडन हो लो, संद्याग है ना, दहेज लिए इजट लोगे, या तो दहेज लो, या तो इजट लो, कोई एक लो, संद्याग है नहीं गया, लड़कियों को तो भई यह इतना तो भाई, आप भी समझेए, दहेज लोगरा की चीज़ों को दूर कीजिए, अब ही के वक्त में है आपके बाद, और आप भगवान से दुआ मांगते हैं, भगवान को ब्लेकमेल करते हैं, आप लग, हनुमान जी, पास कर दीजेगा, दू किलो पेडा चढ़ाएंगे, अर आपको साक्षी मांग के कसम खाते हैं, कि हम अपने विवा आमें दहेज नहीं लेंगे, ताकि कि किसी बेटी का बाप, दिल से ना रो दे, ये मांगिए भगवान से, तो भगवान से पेडा चढ़ाएंगे बोलते हैं, तो पेडा का भूख ले भगवान, स्रिष्टी का बादन डियाइन से सुचिए, भगवान भी उब गया ऐसा सुचिए, देखता हो, अगा लाइन में दखाएंगे दखाओ, दू किलो पेडा काएगा, इतनी सूट बूट में ही पांच किलो पेडा चढ़ाएगा.